हेलो गाइस, इस video में बात करने वाले हैं YouTube के Copyright Policy के बारे में। और अगर आप एक Youtuber हैं या फिर 2022 में अगर आप YouTube चैनल स्टार्ट करने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको Copyright Policy को अच्छे से समझ लेना चाहिए। नहीं तो अगर आप अनजाने में कोई भी ऐसा गलती करते, कोई भी ऐसा मिस्टेक करते हैं जिससे Copyright Policy का ब्रेक होता है, यानी उसका उल्लंघन होता है, तो फिर आपका जो YouTube चैनल है वो हमेशा हमेशा के लिए YouTube डिलीट कर देगा। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि कॉपीराइट कितने तरीके का होता है, कॉपीराइट क्या है, तो सारा कुछ इस वीडियो के अंदर मैं आप लोग को बताने वाला हूँ। इसलिए इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरे ध्यान से देखना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइज, YouTube का तीन Copyright Policy है। सबसे पहले Copyright Claim, सेकंड में है copyright strike और थर्ड में है community guidelines strike. तो चलिए एक एक करके इन तीनों के बारे में मैं आप लोग को बताता हूं, ताकि आपके मन में कोई भी डाउट Copyright Policy से रिलेटेड ना रहे। तो सबसे पहले बात करते हैं copyright claim के बारे में। तो यहाँ पे copyright claim है क्या है और इससे आपके चैनल पे क्या प्रॉब्लम होता है। तो अगर आप यहाँ पे copyright claim है ये ज़्यादातर म्यूजिक पे आता है। अगर आप दूसरे का म्यूजिक यूज़ करते हैं, दूसरे का अगर आप गाना यूज़ कर लेते हैं अगर आप अपने video में, तो आपके वीडियो पे copyright claim आ जाता है। तो यहाँ पे आप लोग सोचेंगे कि copyright claim आने से हमारे चैनल पे क्या प्रॉब्लम होगा। तो इससे आपके चैनल पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। सिर्फ एक प्रॉब्लम होगा कि अगर आपका YouTube चैनल मोनेटाइज हो गया है तो फिर अगर आपका उस वीडियो में अगर आपने मोनेटाइजेशन इनेबल किया तो उस वीडियो में जितना भी ऐड आ रहा है, उस वीडियो से जितना भी आप अर्निंग कर रहे हैं वो आपको नहीं मिलेगा। जिसने आपके वीडियो पे copyright claim लगाया है, जिसने आप जिसका म्यूजिक आपने अपने वीडियो पे यूज़ किया है, उसको सारा पैसा मिलेगा। तो यही होता है copyright claim में और इससे यही प्रॉब्लम होता है। लेकिन बहुत सारे लोगों के मन में ये भी डाउट होता है कि अगर हमारे वीडियो पे copyright claim आ जाएगा तो हमारा चैनल मोनेटाइज नहीं होगा, या फिर हमारे जिस वीडियो पे copyright claim आया है उसका वॉच टाइम काउंट नहीं होगा। तो यहाँ पे ऐसा भी नहीं है। अगर आपके कोई भी वीडियो पे copyright claim आ गया है तो आपका चैनल मोनेटाइज भी हो जाएगा और जिस वीडियो पे copyright claim है, आया है उसका सब्सक्राइबर भी काउंट होगा, साथ में उसका वॉच टाइम और व्यूज़ भी काउंट होगा। तो यहाँ पे copyright claim आने से कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आपका जो चैनल है वो सही रहेगा, मोनेटाइज भी हो जाएगा। अब बात करते हैं सेकेंड Copyright Policy के बारे में, जो है copyright strike policy. तो गाइस इसमें क्या होता है ये मैं आप लोग को बताता हूँ। तो अगर इसमें copyright strike policy में ये है कि अगर आप दूसरे का कंटेंट अगर आप यूज़ करेंगे तो आपको जिसका आप कंटेंट यूज़ करेंगे वो आपके चैनल पे copyright strike दे सकता है। जैसे कि मान लीजिए कि मैं इतना मेहनत करके वीडियो बनाता हूँ, एडिटिंग करता हूँ, इसको अपलोड करता हूँ, और आप यहाँ पे क्या करते हैं कि आप मेरे वीडियो को पूरा कंप्लीट आपने डाउनलोड किया और फिर आप उसको अपलोड कर देते हैं। और अगर मेरे वीडियोस पे अगर 10-20 व्यूज़ आया या फिर 100 व्यूज़ आया और अगर आप इसी वीडियो को डाउनलोड करके अपलोड कर रहे हैं और आपके चैनल पे अगर दस हज़ार व्यूज़ आ गया तो इस वीडियो से आपका ज़्यादा अर्निंग हो जाएगा। और फिर अगर आपका ज़्यादा अर्निंग हो गया तो फिर यहाँ पे मेरा मेहनत है पूरा, लेकिन अर्निंग आप कर रहे हैं, तो यहाँ पे यही होता है copyright strike में। तो यहाँ पे मैं आपको copyright strike दे सकता हूँ, आपका चैनल से ये जो वीडियो है ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग को समझ में आ गया होगा कि copyright strike क्या है। यहाँ पे अगर आप दूसरे का कंटेंट यूज करेंगे तो जिस भी क्रिएटर का आप कंटेंट यूज करेंगे वो आपको copyright strike दे सकता है। तो ये आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं तीसरे Copyright Policy के बारे में, जो है community guideline strike policy.
अब इसमें क्या होता है, और यही सबसे ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, अगर आप इसमें अगर आप कोई भी गलती करते हैं तो इसमें बहुत ज़्यादा आपका नुकसान होगा, इससे यूट्यूब चैनल मोनेटाइज भी नहीं होता है। अगर आपके चैनल पे copyright claim या फिर copyright strike होगा तो आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा, लेकिन अगर आपके चैनल पे community guidelines strike होगा तो आपका जो चैनल है वो मोनेटाइज नहीं होगा। तो ये community guidelines strike क्या है ये मैं आप लोग को बताता हूँ। तो इसमें ये होता है कि अगर आप दूसरे का पैसे से रिलेटेड अगर आप नुकसान करते हैं, उसका लॉस करा देते हैं, या फिर अगर आप किसी का पर्सनल जो चीज़ है, पर्सनल डाटा है, उसको अगर आप यहाँ पे सोशल मीडिया पे अपलोड कर देते हैं तो इसमें आपको community guidelines strike मिल जाएगा। तो अब मैं आप लोग को थोड़ा सा एग्जाम्पल देके बताता हूँ ताकि आप लोग को अच्छे से समझ में आएगा। जैसे कि आप लोग को पता है कि बहुत सारा एप्लीकेशन का मोड वर्जन आता है। जैसे कि अगर आप अपने वीडियो में बता रहे हैं कि काइन मास्टर का मोड एप्लीकेशन कैसे download करें, तो यहाँ पे क्या होता है कि जो काइन मास्टर जिसने बनाया है उसको पेड थोड़ा सा रखा है कि कोई पैसे से इसको परचेज करेगा और फिर विथआउट वाटर मार्क वो एडिटिंग करेगा। लेकिन अगर आप यहाँ पे बता रहे हैं कि जो विथआउट वाटर मार्क वाला काइन मास्टर आप फ्री में कैसे download करें, तो यहाँ पे तो जिसने काइन मास्टर एप्लीकेशन बनाया है उसका तो लॉस हो जाएगा यहाँ पैसे से रिलेटेड, तो यहाँ पे आप उसका लॉस करा रहे हैं, तो फिर यहाँ पे यूट्यूब आपको community guidelines strike देगा उस वीडियो में जिसमें आपने बताया है। या फिर अगर आप यहाँ पे किसी का पर्सनल चीज़ अगर आप यहाँ पे यूट्यूब पे अपलोड करते हैं तो इसमें भी आपको community guidelines strike मिलेगा। जैसे कि अगर आप यहाँ पे किसी का व्हाट्सअप चैट अगर आप यहाँ पे दिखा देते हैं, या फिर जो भी पर्सनल फोटो है अगर वो आप दिखा देते हैं यूट्यूब पे, तो आपको community guidelines strike मिल सकता है। तो ऐसा काम आपको यूट्यूब पे नहीं करना है, नहीं तो फिर आपके चैनल पे community guidelines strike आएगा और फिर आपका जो चैनल है वो मोनेटाइज भी नहीं होगा। तो अब थोड़ा इसका साइड इफेक्ट भी जान लेते हैं कि copyright policy में क्या होता है। तो copyright claim अगर आपके चैनल पे बहुत सारा आ जाता है तो फिर भी आपके चैनल पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन अगर आपके चैनल पे copyright strike आ जाता है और वो भी तीन आता है, नब्बे दिन के अंदर तीन copyright strike आ जाता है, तो आपका जो यूट्यूब चैनल है वो हमेशा हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। और अगर यहाँ पे अगर community guidelines strike भी अगर आपके चैनल पे तीन आ जाता है, वो भी नब्बे दिन के अंदर तीन एक्टिव community guidelines strike होता है, तो फिर भी आपका जो यूट्यूब चैनल है वो हमेशा हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा, यूट्यूब रिमूव कर देगा। तो यहाँ पे आप लोग को सारा कुछ समझ में आ गया होगा। लेकिन ये एक चीज़ और मैं आप लोग को बोलना चाहता हूँ कि अगर आप यहाँ पे किसी का आपने कोई भी कंटेंट यूज़ किया है या फिर अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो इस पर क्या होता है, कॉपीराइट फेयर पॉलिसी क्या होता है, ये सारा कुछ मैं आप लोग को नेक्स्ट वीडियो के अंदर बताऊंगा। इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और साथ में अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगी हो, पसंद आई हो तो जरूर लाइक करें। और अगर community guidelines strike या फिर कॉपीराइट पॉलिसी से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।